तो अगर आप भी अपने घर में एक jio Airfiber लगाने की सोच रहे हैं तो थोड़ा सा रुक जाइए, इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, उसके बाद आप ये डिसीजन लेना कि आपको अपने घर में jio Airfiber लगवाना चाहिए या नहीं। क्योंकि मैंने अभी हाल ही में कड़ी मशक्कत के बाद अपने घर में jio Airfiber install करवाया है। बुकिंग से लेकर इंस्टॉलेशन के टाइम तक और इंस्टॉलेशन के बाद यूज करने में मुझे क्या कुछ दिक्कतें फेस करनी पड़ी, इसके अलावा इसके बेनिफिट्स क्या है, क्या ये वर्थ है, ये सारी कुछ बातें हम इस वीडियो में डिटेल में करेंगे। साथ में मैं इस डिवाइस का पूरा ओवरव्यू भी आपको दूंगा कि ये डिवाइस कैसे इंस्टॉल होता है और कैसे काम करता है। तो वीडियो को पूरा देखना और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही टेक्निकल और हेल्पफुल वीडियोज लेके आता रहता हूं। तो सबसे पहले तो शुरुआत करते हैं इसके बुकिंग से। इसकी बुकिंग आप माई jio एप्लीकेशन के थ्रू भी कर सकते हैं और jio के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके इसकी बुकिंग कर सकते हैं। प्री बुकिंग के लिए आपको ऑनलाइन हजार रुपए का चार्ज पे करना होगा। उसके बाद आपको एक मैसेज आता है कि जो भी jio की टीम Airfiber Installation का काम कर रही है वो जल्दी ही आपसे कॉन्टेक्ट करेगी। मैंने भी ऐसा ही किया, हजार रुपए पे किए और बुकिंग कर दिया jio Airfiber का और इंस्टॉलेशन के लिए डेट भी उसमें फिक्स कर लिया। अब जो इंस्टॉलेशन डेट उसमें मुझे दिखा रहा था उस डेट तक मैं इंतजार करता रह गया। किसी भी दिन jio की टीम की तरफ से कॉल नहीं आया, जबकि jio Airfiber मेरे एरिया में अवेलेबल दिखा रहा था। क्योंकि ये आपके एरिया में अवेलेबल दिखाएगा तभी इसको आप बुक कर पाएंगे। तब मैं अपने लोकल jio स्टोर पे गया, उनसे बात की और उनको बताया कि मैंने अपना jio Airfiber बुक किया हुआ है। तो उन्होंने मैंने जो भी अप्लाई वगैरह किया था उसका डिटेल मांगा और अपने से ऊपर के ऑफिसर्स को भेजा। उसके बाद उन्होंने कहा कि बस दो से तीन दिन में हम आपकी इंस्टॉलेशन करवा देंगे। दो से तीन दिन करते करते पूरे आठ नौ दिन दस दिन बीत गए और मैं डेली उनको फोन करता था और पूछता था कि और कितना दिन। और जब भी मैं उनको फोन करता था तो वो लोग ऐसा बोलते थे कि बस आज ही आपका इंस्टॉलेशन हो जाएगा, किसी भी दिन मेरा इंस्टॉलेशन होता नहीं था। फिर जब मैंने उन पर बहुत ज्यादा प्रेशर बनाया, मैंने बोला कि सर इसकी बुकिंग कैंसिल करने का कोई उपाय बताओ, मुझे jio Airfiber लगाना ही नहीं है। तब जाके बड़ी मुश्किल से उन्होंने एक दिन अपनी टीम को भेजा और कैसे भी करके मेरे घर में jio Airfiber इंस्टॉल हुआ। अब पहले आपको इंस्टॉलेशन प्रोसेस दिखा दूं, उसके बाद हम आगे की बात करते हैं कि आगे मुझे क्या कुछ दिक्कतें फेस करनी पड़ी।
तो ये जो डिवाइस आप देख रहे हैं ये है आउटडोर यूनिट, जो कि बाहर में लगता है या आपके छत के ऊपर लगता है। जो क्या करता है, आपके नज़दीकी जो सेल टावर है उससे सिग्नल कैप्चर करता है और लैन केबल के माध्यम से ये नीचे वाले आपके राउटर तक सप्लाई पहुंचाता है। तो इस आउटडोर यूनिट को लगाने के लिए सबसे पहले जो टीम आई थी उन्होंने मोबाइल से वो जगह फाइंड किया जहां पे सबसे स्ट्रॉन्ग सिग्नल आ रहा था। उसके बाद उन्होंने दीवार में ड्रिल किया और ड्रिल करने के बाद इस आउटडोर यूनिट को उन्होंने वहां पे स्क्रू के माध्यम से लगा दी, ताकि आउटडोर यूनिट को हमारे नजदीकी सेल टावर से अच्छा सिग्नल मिल सके। और इसके साथ जो लैन वायर नीचे की तरफ आई उसको जिस रूम में राउटर लगाना था वहां तक लेके आए। हमें jio Airfiber के साथ चार डिवाइसेस मिलते हैं, एक आउटडोर यूनिट जो छत पे लगता है और एक इंडोर यूनिट जो कि हमारा राउटर होता है और एक पावर सप्लाई यूनिट जो कि हमारे राउटर को पावर सप्लाई देता है और इसके साथ एक jio टीवी का सेटअप बॉक्स भी मिलता है। तो यहाँ दीवार में कील के माध्यम से jio के इंडोर यूनिट को उन्होंने लगाया। ऊपर से जो लैन केबल आई थी वो इसके पावर सप्लाई यूनिट में लगी और पावर सप्लाई यूनिट से जो केबल निकली वो हमारे राउटर के अंदर चली गई। इसके बाद इसके एक्टिवेशन में दस से पंद्रह मिनट का टाइम लगा जो कि उन्होंने किया।
उसके बाद हमारे राउटर के अंदर ग्रीन सिग्नल आ गया, यानी कि हमारा राउटर रेडी टू यूज था। लगे हाथ उन्होंने jio टीवी सेटअप बॉक्स को भी मेरे स्मार्ट टीवी से कनेक्ट करके एक्टिवेट कर दिया।
तो ये लगा है हमारा मेन यूनिट और ये लगा है उसका एडाप्टर, इसी में पावर सप्लाई जाती है। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ, ये मेन बोर्ड से पावर सप्लाई गई है और ये एडाप्टर तक गई है और जो ऊपर एंटीना से केबल आती है वो भी इसी एडाप्टर में लैन केबल के माध्यम से गई है। और उसके बाद इसमें से एक मोटी वायर निकल के हमारे इस मेन राउटर के अंदर गई है और यही राउटर हमें सिग्नल प्रोवाइड करता है घर के अंदर। हम एक बार jio air fiber के प्लान्स देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपको स्पीड टेस्ट वगैरह करके दिखाता हूँ। मैं jio की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गया हूँ। सबसे नीचे की तरफ अगर मैं जाऊंगा तो यहाँ पे तीन प्लान अभी के टाइम में आपको देखने को मिलेंगे। तो हम यहाँ पे एयर फाइबर के प्लान को देख लेते हैं, जहाँ पे मैंने ये एंट्री लेवल वाला प्लान है वो सेलेक्ट किया है 599 प्लस जीएसटी वाला। ये प्लान मैंने सिक्स मंथ के लिए लिया है और सिक्स मंथ के लिए इसकी जो कॉस्ट है वो आई है लगभग चार हजार दो सौ चालीस रुपए और एक हजार इसमें आपका इंस्टॉलेशन कॉस्ट लगेगा अगर आप इस प्लान को छह महीने के लिए लेते हैं तो। अगर आप इस प्लान को बारह महीनों के लिए लेते हैं तो आपको कोई भी इंस्टॉलेशन चार्ज यहाँ पे नहीं देना पड़ेगा। अब इस प्लान की डिटेल में अगर मैं जाऊँ तो यहाँ पे आप देख पाएंगे जो आपको स्पीड मिलती है वो थर्टी एमबीपीएस की और डेटा आपको हजार जीबी का मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे 550 प्लस टीवी चैनल आपको मिल जाएंगे जिसे कि आप jio सेटअप बॉक्स के माध्यम से एंजॉय कर पाएंगे। इसके अलावा इन सारे एप्लीकेशंस का सब्सक्रिप्शन भी आपको मिल जाएगा, जैसे Disney Hotstar, Sony Liv, Zee five, Jio cinema. इसके अलावा ये जो अगला प्लान है eight ninety nine plus GST का, इसमें आपको हंड्रेड एमबीपीएस की स्पीड मिल जाती है और बाकी आपको हजार जीबी डेटा और सेम उतने ही एप्लीकेशंस का आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन मिल जाता है। ये जो ग्यारह सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी वाला प्लान है इसके अंदर हंड्रेड एमबीपीएस का ही स्पीड मिलता है, लेकिन इसके अंदर आपको नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी ये five ninety nine plus GST वाला ही प्लान है। अगर ये थर्टी एमबीपीएस स्पीड को भी मेंटेन करके चलेंगे तो मेरा काम हो जाएगा, ऐसा सोच के मैंने इस कनेक्शन को लिया। और एयर फाइबर मैक्स की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे स्पीड आपको ज्यादा मिलेगी, थ्री हंड्रेड एमबीपीएस की, फाइव हंड्रेड एमबीपीएस की, वन जीबीपीएस तक की यहाँ पे स्पीड आपको ऑफर की जा रही है। लेकिन जो आपको एक महीने में डेटा यूज करने को मिलेगा वो सिर्फ हजार जीबी का ही मिलेगा। वहीं पे अगर आप वायर्ड ब्रॉडबैंड यूज करते हैं तो वहां पे आपको लगभग साढ़े तीन हजार जीबी डाटा एक महीने में यूज करने को मिलता है। अब एक बार यहाँ पे मैं स्पीड टेस्ट भी करके आपको दिखा देता हूँ। तो इस सिस्टम को मैंने वाईफाई नेटवर्क से कनेक्ट किया हुआ है और इसके अंदर जो वाईफाई अडाप्टर लगा हुआ है वो लोकल अडाप्टर है। तो यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड स्पीड तो ठीक ठाक है, मतलब थर्टी एमबीपीएस ये क्लेम कर रहे हैं और ट्वेंटी सिक्स एमबीपीएस हमें मिला। लेकिन अपलोड स्पीड फोर एमबीपीएस, मतलब कि अगर इसको मेगाबाइट में कन्वर्ट करेंगे तो लगभग आधे एमबीपीएस की स्पीड यहाँ पे आपको मिल रही है। अब यहाँ पे मैं अपने फोन में दिखा देता हूँ, मैंने सेम वाईफाई नेटवर्क से कनेक्ट किया हुआ है। यहाँ भी देख सकते हैं अनमोल लिखा हुआ है और यहाँ भी देख सकते हैं अनमोल लिखा हुआ है। लेकिन फोन में एक बेनिफिट ये है कि ये जो हमारा राउटर है jio वाला, ये वाईफाई सिक्स को सपोर्ट करता है। अगर ऊपर की तरफ आप देख पा रहे होंगे तो मेरा फोन भी वाईफाई सिक्स को सपोर्ट करता है, तो ये वाईफाई सिक्स के माध्यम से कनेक्टेड है। तो यहाँ पे मैं गो पे क्लिक करता हूँ और देखते हैं डाउनलोड और अपलोड स्पीड हमें कितनी मिल रही है पीसी के मुकाबले।
तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि यहाँ पे वाईफाई 6 का बेनिफिट हमें मिल रहा है, क्योंकि डाउनलोड स्पीड भी पीसी से ज़्यादा है। पीसी में आप देख पाएंगे कि 26 एमबीपीएस है, वहीं पे फ़ोन में 29 एमबीपीएस है और अपलोड स्पीड 23.6 एमबीपीएस है, जबकि पीसी में सिर्फ 4 एमबीपीएस है। अगर पीसी में भी हम बढ़िया वाला एडाप्टर यूज करें वाईफाई वाला, तो उम्मीद है कि पीसी में भी हमें इतनी ही स्पीड मिलेगी। लेकिन दिक्कत क्या है कि ये स्पीड हमेशा एक जैसी नहीं रहती है। ये जो अपलोड वाली स्पीड है ये कई बार बहुत ज्यादा स्लो हो जाती है, जिसकी वजह से मुझे प्रॉब्लम आने लगती है। जितनी इसकी हाइप है, क्या इसे लगवाने के बाद मुझे एक्चुअल कोई बेनिफिट हुआ? मैं अपने सैमसंग फोन में jio का 5G 600 Mbps 700 Mbps तक की स्पीड पे यूज करता था, लेकिन इसमें दिक्कत ये थी कि मुझे एक खास जगह पे फोन को लेके बैठना पड़ता था। मेरे पूरे घर में कोई कोई ऐसा रूम है जहां पे 5G अच्छे से काम करता है या मुझे बाहर निकलना पड़ता है 5G की अच्छी स्पीड के लिए। लेकिन मोबाइल में बेनिफिट क्या था, मैं नॉर्मली अपना 4G वाले रिचार्ज प्लान पे ही अनलिमिटेड 5G use कर पा रहा था, इसके लिए मुझे कोई भी एक्स्ट्रा पैसे नहीं देने थे। दूसरी बात ये कि यहाँ पे स्पीड की कोई लिमिट नहीं थी फोन के अंदर, जबकि jio Airfiber के अंदर मैंने जो प्लान सेलेक्ट किया है 599 वाला, प्लस उस पर जीएसटी ऐड होता है तो 700 कुछ रुपए पर मंथ का प्लान आता है। उसके अंदर आपको 30 एमबीपीएस की स्पीड मिलती है और 1000 जीबी डेटा एक महीने के लिए यूज करने को मिलता है। डेटा का तो चलो फिर भी ठीक है, 1000 जीबी है, एक महीने मेरे यूजेस के हिसाब से चल जाएगा। लेकिन जो स्पीड है इसकी 30 एमबीपीएस वो काफी कम है मोबाइल नेटवर्क के मुकाबले। मुझे प्रॉब्लम ये हो रही थी कि मेरे घर में लो सिग्नल होने की वजह से 5G तो काम कर रहा था, लेकिन जो अपलोड स्पीड थी वो काफी कम मुझे मिल रही थी, 4 या 5 एमबीपीएस। बाहर निकलने पे ज्यादा से ज्यादा 10 से 12 एमबीपीएस तक मुझे अपलोड स्पीड मिल रही थी। तो मुझे ऐसा लगा कि अगर मैं jio air fiber install करवाता हूं तो उसका जो एंटीना है वो छत पे इंस्टॉल रहेगा, तो हो सकता है कि वो ज्यादा सिग्नल कैप्चर करे और मुझे अपलोड स्पीड थोड़ी सी ज्यादा मिले, क्योंकि 30 एमबीपीएस का उसका लिमिट है, तो एटलीस्ट मुझे 20 से 25 एमबीपीएस भी अपलोड स्पीड मिल जाती है तो मेरा काम अच्छे से चल जाएगा, क्योंकि मुझे यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करना होता है और फाइल साइजेस काफी ज्यादा बड़ी बड़ी होती है। सबसे पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं कि ये जो एमबीपीएस दिखाते हैं उसमें बी स्मॉल होता है, जिसका मतलब ये मेगा बिट पर सेकेंड दिखाते हैं, मतलब कि 8 बिट के बराबर एक बाइट होता है। अगर यहाँ पे बी कैपिटल होता तो वो मेगा बाइट होता। अगर हम 30 मेगा बिट पर सेकेंड को 30 मेगा बाइट पर सेकेंड में कन्वर्ट करेंगे तो सरल भाषा में साढ़े तीन पौने चार एमबीपीएस की स्पीड हमें मिल जाती है। लेकिन अपलोड स्पीड यहाँ पे अगर मेगाबाइट में देखा जाए तो सिर्फ एक एमबी के आसपास मिलती है, जो कि काफी कम है। तो कुल मिला के प्रॉब्लम मुझे यही लगा कि अगर आपके एरिया में 5G signal अच्छे आते हैं और अगर आपके पास ऑलरेडी 5G phone available है जिनका हॉटस्पॉट आप यूज कर सकते हैं, तो बेटर होगा कि जब तक आपको फ्री 5G मिल रहा है तब तक आप मोबाइल के हॉटस्पॉट से ही 5G network use करके और अपना काम चलाएं, आपको बेटर स्पीड मिलेगा, डेटा की लिमिट की कोई टेंशन नहीं होगी। और अगर आप एयर फाइबर लगवाते हैं तो जहां पे आपको फोन के अंदर हाई स्पीड मिलती थी वहीं पे स्पीड घट के आपकी 30 एमबीपीएस पे आ जाएगी। और ये चूंकि jio Airfiber भी आपके लोकल टावर से ही जुड़ा है, मतलब जैसे आपका स्मार्टफोन टावर से सिग्नल लेके और आपको हॉटस्पॉट के रूप में वाईफाई सिग्नल देता है, वैसे ही ये डिवाइस भी काम करता है कि आपके नजदीकी टावर से 5G signal लेके और आपके घर में राउटर के थ्रू वाईफाई सिग्नल देता है, जिससे आप इंटरनेट यूज करते हैं। जबकि ब्रॉडबैंड में जो भी हमें कनेक्शन मिलता है वो फाइबर केबल के थ्रू आता है, जिसमें काफी कंसिस्टेंट स्पीड मिलती है हमें। जबकि ये जो मोबाइल नेटवर्क्स होते हैं इनकी स्पीड फ्लैक्चुएट करती रहती है। लेकिन अगर आप किसी ऐसे एरिया में हैं जहां पे आपके घर में 5G signal अच्छे से काम नहीं करता और वायर्ड ब्रॉडबैंड भी आपके एरिया में नहीं पहुंचा है, उस केस में आप jio air fiber install करवा सकते हैं। बाकी अगर मेरे यहाँ पे कोई भी वायर्ड ब्रॉडबैंड होता या मेरे घर में चारों तरफ अगर 5G के सिग्नल अच्छे से काम कर रहे होते, तब मैं ये jio air fiber नहीं लगवाता। इसके साथ में जो jio टीवी का सेटअप बॉक्स मिला है वो अपनी जगह ठीक ठाक है, लेकिन अगर आपके पास ऑलरेडी स्मार्ट टीवी है तब वो jio सेटअप बॉक्स भी आपके लिए कुछ खास काम का नहीं है। आप अपने स्मार्ट टीवी में भी वो सारे काम कर सकते हैं जो आप jio सेटअप बॉक्स के साथ करेंगे। तो आशा करता हूं कि आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि आपको अपने घर में jio air fiber लगवाना चाहिए कि नहीं। तो वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।